घर और किचन के कामों को करना काफ़ी मुश्किल होता है, लेकिन अगर इन कामों को हम कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स के थ्रू करें तो ये काम आसान होंगे, साथ ही साथ ढेर सारे पैसे भी बचेंगे और मेहनत भी। तो hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आज मैं आपके लिए कुछ ऐसी यूज़फुल टिप्स लेके आई हूँ। तो यहाँ देखिए मेरा पहला टिप्स होगा कैंची को लेकर। और देखिए कैंची और ये जो चाकू होते हैं इनको हम यूज़ कर लेते हैं तो काफ़ी टाइम बाद इनकी धार कम हो जाती है और फिर हमें मार्केट से इसकी धार करवानी पड़ती है, पैसे भी खर्च होते हैं। तो आज मैं एक ऐसी ट्रिक बताऊंगी जो आप घर पे ही इनको धार बना सकते हो। तो करना क्या है कि आपको लेना है नेल पॉलिश। यहाँ मैं ले रही हूँ देखिए नेल पॉलिश। और अब देखिए होता क्या है फ्रेंड्स, कैंची को हम कैसे भी ही देखिए कर लेते हैं, तो आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि धार कैसे बनती है कैंची की। तो आप देख पा रहे हो कि एक साइड में देखिए ये प्लेन रहता है और एक साइड में इस तरह से ये तिरछा रहता है। तो आपको करना क्या है कि देखिए ये तिरछी की साइड जो होती है वहाँ पे आपको नेल पॉलिश को देखिए इस तरह से रख के और इस पर इस तरह से रगड़ना है। इससे ये होता है कि अगर कैंची की धार नहीं है तो वो अच्छे से बन जाएगी। तो फ्रेंड्स ये आप ज़रूर से चेक करके ही इस तरह से करना है, नहीं तो आप जो प्लेन वाला है वहाँ पे आप इस तरह से करोगे तो ये अच्छे से धार नहीं बनेगी, उल्टी आपकी कैंची और ख़राब हो जाएगी। तो ऐसे ही देखिए चाकू में भी होता है कि एक साइड में देखिए होता है प्लेन और एक साइड में रहता है थोड़ा सा तिरछा। तो जो तिरछे की साइड होती है वहाँ पर ही आपको इस तरह से रगड़ना है, तभी चाकू की धार बनेगी। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही यूज़फुल है और आज तक ये वाला जो टिप है वो किसी ने नहीं बताया, क्योंकि हम इसको रफ करते हैं तो ठीक तरह से नहीं करते हैं, उल्टा ये ख़राब हो जाते हैं। तो चलिए हमें आपको ट्राई करके भी दिखाती हूँ कि कितना बढ़िया से देखिए ये कटा जा रहा है। तो इस तरह से हम चाकू कैंची की धार बना सकते हैं घर पे ही। तो अगर टिप यूज़फुल लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला यूज़फुल टिप। यहाँ देखिए मैं दिए में तेल की जगह डाल रही हूँ पानी। जी हाँ, पानी से आज हम दिया जलाएंगे और वो भी आप देखकर चौंक जाओगे। तो कैसे जलाना है, तो यहाँ देखिए मैं पहले पानी डाली हूँ। अब देखिए मेरे हाथ में कलर है, कोई भी आपको कलर पसंद है वो आप ले लीजिए और इस तरह से पानी में आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब देखिए आपको जितने भी कलर पसंद है उसके हिसाब से आप दिए रख लीजिए। यहाँ मैंने देखिए एक रेड कलर में रखा है, पीला कलर में रखा है और एक ग्रीन कलर में। अब देखिए करना क्या है कि आपको लेना है एक टेप। तो जो सेलो टेप होती है ट्रांसपेरेंट, वो आप टेप ले लीजिए और थोड़ा सा आप यहाँ पे पीस कट कर लीजिए। तो यहाँ देखिए मैंने एक छोटा सा टुकड़ा कट कर लिया है। करने के बाद बीच में हम एक छेद बनाएंगे, यानी होल बनाएंगे एक इसमें, देखिए कुछ इस तरह से। बनाने के बाद अब हमें करना क्या है कि एक लेना है हमें लंबी वाली बत्ती, और बाती लेके हमें क्या करना है कि उस बाती को इसके अंदर डालना है, देखिए इस तरह से। और फ्रेंड्स यहाँ पे आप पूरा ध्यान से देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा और देखिए आप यूज़ कर पाओगे। तो यहाँ मैंने देखिए बाती को इस तरह से लगा लिया है और अब जो एक्स्ट्रा में है उसको हम नीचे से कट कर लेंगे, देखिए यहाँ से।
कर लिया और अब करेंगे क्या कि हम इस पानी में थोड़ा सा डाल देंगे तेल। तो जो भी आप यूज़ करते हो, दीपक के लिए जलाते हो, तो वो वाला तेल आप थोड़ा सा इसमें डाल दीजिए, ज़्यादा हम नहीं डालेंगे यहाँ पे। और अब देखिए तेल क्या है कि पानी के ऊपर तैरता है और थोड़ा सा हम इसको भी गीला कर लेंगे तेल से। करने के बाद चलिए हम इसको सेट कर लेते हैं, इसके ऊपर कैसे रखना है। तो देखिए आपको क्या करना है कि इस तरह से जो हमने बत्ती को रखा है टेप में, वो हम टेप सीधा ही इसके अंदर रख देंगे। और फ्रेंड्स अगर आपको दिक्कत हो रही है टेप में तो आप क्या है कि जो पुरानी बोतल होती है या फिर कोई भी कड़क जो प्लास्टिक का होता है वो उससे से भी आप थोड़ा गोल एक सर्कल कट कर लीजिए और इस तरह से एक बना लीजिए। यहाँ देखिए मैं बीच में बत्ती को ठहरा दी हूँ और चलिए अब हम इसको जलाते हैं। आप देख पा रहे हो, देखिए पानी में ही दिया जल जाता है। देखिए आप देख सकते हो थोड़ा सा मैंने बत्ती को क्या है तेल में कर लिया है, थोड़ा सा ऊपर की साइड में मैंने तेल डाला है। तो फ्रेंड्स अब आप देख सकते हो इस तरह से आप अलग-अलग कलर के दिए जला सकते हो, वो भी तेल में नहीं पानी में, बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला useful tips. तो करना क्या है कि हमारे पास देखिए जो दिए होते हैं, मतलब पुराने जब दिए हो जाए तो हम क्या करते हैं उनको तालाब बावड़ी में फेंक देते हैं या फिर कहीं पर उनको रख देते हैं। तो आज मैं आपको एक बहुत ही बढ़िया इसका तरीका बताऊंगी रीयूज़ करने का। तो यहाँ देखिए मैं ले रही हूँ पुराने दिए और एक दो दिए आप ले लीजिए। और अब देखिए आपको क्या करना है, एक पेपर लेना है या फिर आप प्लास्टिक कवर भी ले सकते हो। तो यहाँ देखिए मैं एक पेपर ले ली हूँ और इसमें मैंने डाल दिए हैं दिए, जितने भी आपको चाहिए उसके हिसाब से आप दिए ले लीजिए और हथौड़ी से अच्छे से इसको पीस लीजिए। ये बहुत ही बढ़िया तरीका है दिए पीसने का। देखिए इस तरह से एक तो ये होता है कि ये दिया क्या है कि इधर उधर बिखरता नहीं है, इसके जो टुकड़े होते हैं, और ये अच्छे से बारीक भी हो जाता है। तो चलिए मैं इसको अच्छे से बारीक करके ही आपको दिखाती हूँ। और फ्रेंड्स वीडियो को एंड तक देखा करें क्योंकि आधी अधूरी जो वीडियो होती है वो रिजल्ट नहीं मिलती है जो हम चाहते हैं। कोई भी काम अगर हम करते हैं और फिर वीडियो क्लिक करते हैं तो थोड़ा बहुत देख के छोड़ देते हैं और पूरा नहीं देखते हैं तो वो हमें रिजल्ट नहीं मिलता है। तो फिर आप कमेंट करके बोलते हो कि ये तो कोई काम का नहीं है, ऐसी बकवास है। तो प्लीज़ आप वीडियो को पूरा देखा करें और वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ उसे लाइक करें, शेयर करें, क्योंकि इस तरह की जो वीडियो होती है वो सभी के लिए काम आती है। तो यहाँ देखिए मैं अच्छे से इसको पीस ली हूँ और फिर से मैं यहाँ पे इसलिए दिखा रही हूँ दिए को क्योंकि अगर आपने पहले नहीं देखा है तो आपको देखिए ये दिए का ही पाउडर बनाना है। अब यहाँ से देखिए मेरा बेटा आपको करके दिखाएगा कि कैसे इसको करना है, कैसे यूज़ करना है, तो वो आपको यही दिखाएगा। क्योंकि मैं जब कर रही थी तो ये बोल रहा था कि मुझे बनाना है, आज वीडियो में बना के दिखाऊंगा। तो प्लीज़ आप क्या है कि इसका वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इसको लाइक करें ताकि इसको भी खुशी मिले कि मेरी बनाई हुई वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पसंद आई है। तो प्लीज़ अब देखिए इसमें एक कटोरी में ये पाउडर को डाल दिया है, इसमें डाला है इसने एक चम्मच नमक और नमक डालने के बाद अब हम लेंगे एक चम्मच विनेगर। तो वाइट विनेगर जो होता है वो आपको यहाँ पे ले लेना है। तो देखिए ये वाला विनेगर हम एक ढक्कन ले लेंगे। और फ्रेंड्स अब देखिए हम इसका यूज़ कैसे करेंगे। तो हमारे देखिए मंदिर में पूजा घर में जो बर्तन होते हैं, पीतल के होते हैं, चांदी के होते हैं, कॉपर के, तो इस तरह के जो बर्तन होते हैं उन्हें साफ़ करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। और अब देखिए ये आपको साफ़ करके दिखाएगा बहुत ही बढ़िया तरीके से। तो चलिए अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं। फ्रेंड्स प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें ताकि इसको खुशी हो और आपको और भी ज़्यादा से ज़्यादा आपको ये वीडियो बना के दिखाए। तो मुझे तो खुशी होती है कि मेरा बेटा कुछ आपके लिए करके दिखाए और आपको पसंद भी आए। तो यहाँ देखिए इसने अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये बोल रहा था कि थोड़ा सा क्या है कि विनेगर इसने ज़्यादा डाल दिया है, नरम ज़्यादा हो चुका है। तो मैंने बोला इसमें थोड़ा पाउडर और मिला लो। तो ये बोल रहा था कि नहीं अभी हम इतना ही करेंगे क्योंकि टाइम लगेगा इसको थोड़ा पाउडर बनाने में, तो इसलिए हम सीधा ही ये यूज़ कर लेंगे। तो चलिए अब हमारे पास जो भी बर्तन है वो हम लेके आएंगे। तो यहाँ देखिए हमारे पास जो कॉपर के बर्तन है इस तरह के आप देख सकते हो कितना काला कलूंटा हो रखा है और इसको देखिए ये साफ़ करके भी दिखाएगा। तो अब देखिए करना क्या है कि यहाँ पर कोई भी आप नीचे क्या है कि प्लेट वगैरह कुछ भी रख लीजिए ताकि क्या है कि इसका जो बुरादा है वो नीचे ना गिरे। और ये जो वीडियो बना रहा है ये बाहर बना रहा है तो वो दिक्कत नहीं आएगी इसको। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, देखिए थोड़ा सा लगाने के बाद कितना बढ़िया से ये कालापन हट चुका है। देखिए आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया तरीका है फ्रेंड्स। और मुझे ये इसका ये तरीका बहुत ही पसंद आया था और इसने जब ये वीडियो बनाया था तो वो सारे बर्तनों को साफ़ करके रख दिया था। मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी हुई थी। और देखिए इसीलिए मैं आपको शेयर कर रही हूँ ताकि क्या है कि आप भी इस तरह से पूजा घर के जो बर्तन होते हैं वो आसानी से साफ़ कर सके। और फ्रेंड्स ये क्या है कि आप एक बोतल में भर के रख लीजिए, थोड़ा सा आप यूज़ करोगे और सारे बर्तनों को साफ़ कर पाओगे। तो आप देख सकते हो देखिए कितना बढ़िया से ये कालापन निकल चुका है। देखिए ऊपर की साइड में इसने नहीं लगाया है, जहाँ पर लगाया है तो वो सारा देखिए हट चुका है कालापन। तो इस तरह से कॉपर के बर्तनों को बहुत ही बढ़िया से हम चमका सकते हैं फ्रेंड्स। बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी और एकदम हल्के हाथ से हम इसको साफ़ कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने जो भी बड़े बड़े बर्तन थे वो भी यहाँ पे लेके आ चुकी हूँ और इसको बोल रही हूँ कि तू ये सारे साफ़ कर दे। और आप देख सकते हो देखिए पहले ये बहुत काला था और अब देखिए कितना बढ़िया से ये चमक चुका है। तो आज ये पूरे बर्तनों को चमका के ही रहेगा। तो ये इसको मुझे बहुत पसंद आया था कि ना तो इसमें मेहनत लगी और हल्के हल्के हाथों से जब हम इसको स्क्रब कर रहे थे तो अच्छे से ये साफ़ हो चुका था। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप ढेर बर्तन साफ़ कर सकते हो और इस पाउडर को भी आप एक बोतल या किसी भी बॉक्स वगैरह में भर के रख लीजिए और महीने भर तक आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो फ्रेंड्स अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि ये जो वीडियो होती है इस तरह के बहुत काम आती है। बर्तनों को हमें हर रोज़ साफ़ करना पड़ता है, तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे बेटे को भी खुशी होगी कि आपको ये वीडियो पसंद आई है, तो प्लीज़ आप भी लाइक कर दें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी यूज़फुल वीडियो के साथ। Bye bye, take care, thank you for watching.